Hey guys, welcome to your stock my analysis series, जहां पर आप मुझे कमेंट्स में अपने स्टॉक का नाम बताते हो एंड मैं उसका डिटेल में एनालिसिस करके आप लोगों के साथ शेयर करता हूं और हम देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ Price Action को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो हम आ चुके हैं TN Petro के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर एंड आज की इस वीडियो की मुझे रिक्वेस्ट मिली यश तिवारी की तरफ से, तो एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सोल्व होने वाली है और एक शानदार ब्रेकआउट हमको इसमें देखने को मिलेगा। क्या चार्ट पैटर्न है, सब कुछ हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले लॉन्ग टर्म ट्रेंड की मैं बात करूँ, सिंपल सा अगर आप देखोगे यहाँ पर तो जब से इसका आईपीओ लिस्ट हुआ तब से ये साइडवेज था। 2018 तक काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें देखने को मिली। 2018 के बाद कंटिन्यूसली स्टॉक डाउन ट्रेंड में था, फिर साइडवेज हुआ। 2020 के बाद से इसमें बुलिश मोमेंटम आना स्टार्ट हुआ, काफ़ी अच्छी तेजी हुई। यहाँ पर इसका जो ब्रेकआउट था 85 के अराउंड वहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। उसके बाद फिर से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट रिसेंटली हमको देखने को मिला, फिर से price ने रीटेस्ट किया और फिर से बुलिश मोमेंटम price देती हुई नजर आ रही है, राइट। ओवरऑल कहानी अभी तक हमको ये देखने को मिली इस स्टॉक के अंदर। अब हम थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। देखो सबसे पहले इसका जो मेजर ब्रेकआउट लेवल था वो क्या था वो हम बात कर लेते हैं। 85 का राउंड राउंड लेवल नंबर, ठीक है। 85 के लेवल को 2018 में price ने जब पहली बार हिट किया था यहाँ पर, तो उसके बाद से कंटिन्यूसली स्टॉक में डाउन ट्रेंड देखने को मिला, फिर साइडवेज हो गया 2020 तक, फिर उसके बाद अप ट्रेंड देखने को मिला, राइट। एंड समवेयर अराउंड यहाँ पर देखोगे तो 85 का लेवल यहाँ पर हमको ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया था, फिर काफ़ी अच्छी तेजी हमको देखने को मिली। ऑलमोस्ट देख सकते हो price ने वन वन फिफ्टी का हाई लगाया और काफ़ी अच्छी तेजी हुई। वन फिफ्टी का हाई लगाने के बाद फिर से हमको थोड़ा सेलिंग प्रेशर इसमें देखने को मिला है एंड सेलिंग होने के बाद फिर से price ने एग्जैक्ट एटी फाइव के ऊपर सपोर्ट लिया, राइट। यहाँ पर मैं अगर आपको थोड़ा सा जूम इन करके दिखाऊं तो यहाँ पर देख सकते हो ये जो रेड कैंडल आपको देखने को मिल रही, रेड कैंडल का एग्जैक्ट जो लो पॉइंट है वो देख सकते हो eighty five point zero five के समवेयर अराउंड यहीं कहीं है, eighty eighty five point fifteen के अराउंड इसने लो लगाया, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हो कितना एक्यूरेट तरीके से इसने काम किया। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था जो कि पहले रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट हुआ, फिर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह यहाँ पर काम करता हुआ नजर आया, राइट। एंड उसके बाद देखो नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट मंथ की कैंडल देखोगे यहाँ पर एक डोजी कैंडल देखने को मिली एंड फिर अब मार्च की कैंडल आप देखोगे जो कि इसकी क्लोजिंग हो चुकी है आज। तो मार्च की कैंडल में आप देखोगे तो एक परफेक्ट ग्रीन कैंडल यहाँ पर बिग ग्रीन कैंडल देखने को मिली। तो अब हमको नेक्स्ट मंथ काफ़ी अच्छी तेजी इस स्टॉक के अंदर होती हुई नजर आ सकती है, राइट। क्योंकि ओवरऑल चार्ट पैटर्न की बात करूँ तो देखो सब सब चीज़ एक साथ कॉम्बिनेशन करके देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, राइट। देखो सबसे पहले चार्ट पैटर्न की बात करूँ तो अगर इस चार्ट पैटर्न को आपने पहचाना है तो आप देख के बता सकते हो एक परफेक्ट एक कप पैटर्न है जिसका ब्रेकआउट हुआ, तेजी हुई। एंड उसके बाद देखो एक फ्लैग, उसी पैटर्न को कंटिन्यू करने के लिए एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आया, क्योंकि हाई लगाने के बाद थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया एंड सेम रीटेस्ट के बाद एक बुलिश मोमेंटम price देते हुए नजर आ रही है, राइट। ओवरऑल चीज़ें आपको समझ में आ गई। तो price ने एक सपोर्ट ले लिया है, सपोर्ट लेने के बाद बुलिश मोमेंटम देना स्टार्ट कर चुकी है, राइट। अब हम बात करते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, वीकली टाइम फ्रेम पर एक बार देख लेते हैं अपन। एंड सिंपली आप वीकली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो पर्टिकुलर इस लेवल के आसपास शानदार सपोर्ट लिया, फिर एक वीक तक price ने वेट किया, फिर नेक्स्ट वीक यहाँ से इस लेवल से फिर तेजी होना स्टार्ट हुआ, काफ़ी अच्छी तेजी कंटिन्यूसली होती हुई जा रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब price में तेजी होती है तो नीचे में देख सकते हो यहाँ से नीचे से कंटिन्यूसली वॉल्यूम इसका इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। तो अगेन हमारे लिए कंफर्मेशन देता है कि यहाँ पर स्टॉक कंफर्मेशन के साथ बुलिश मोमेंटम दे रहा है एंड ये जो सस्टेनेबल बुलिश मोमेंटम है ऊपर की तरफ मोमेंट करता जाएगा, राइट। अब हम बात कर लेते हैं इसका जो इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल कहाँ है, समवेयर अराउंड, वो सारी चीज़ें हम डिटेल में देख लेते हैं, राइट। तो अब मैं बात कर लेता हूँ डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ यहाँ पर। एंड अब हम बात करते हैं इसमें हमारे एंट्री स्टॉप लॉस target क्या हो सकता है, कहाँ हम एंट्री लेंगे, राइट। सो यहाँ पर देख सकते हो फ्लैग एंड पोल पैटर्न हमको चार्ट पैटर्न देखने को मिला है एंड सेम चीज़ उसी को आप रीटेस्ट भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो एक ब्रेकआउट लेवल है यहाँ पर somewhere around and almost price ने आज हिट किया है ब्रेकआउट लेवल के आसपास। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें देखने को मिली है। तो क्या अभी हमको इमीडिएटली इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, वो सब कुछ हम डिटेल में जानते हैं, राइट। सो यहाँ पर नीचे में देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप का चार्ट पैटर्न हम ओवरऑल देखने को मिला है, राइट। अब मैं इसको बनाकर दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे नीचे से आप देखोगे यहाँ पर देख सकते हो एक शानदार तेजी हुई, उसके बाद देख सकते हो price में देखो एक लो लो बनाती जा रही थी price एंड उसके बाद फाइनली देख सकते हो price ने जो पिछले प्रीवियस जो स्विंग हाई है उसको ऑलमोस्ट हिट कर चुकी है, उसको ऊपर एक बार जा चुकी है, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हो अगर ये इस लेवल पर्टिकुलर ये जो ऊपर वाली ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन है अगर ये ब्रेक करती है एंड हो सकता है रीटेस्ट करे या फिर ना भी करे, और उसके बाद हमको काफ़ी अच्छी तेज़ी इसमें देखने को मिल सकती है। फिर हमारे जो target लेवल्स यहाँ पर होने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, तो वो मैं मार्क कर देता हूँ एक बार target लेवल सारे। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट target लेवल है। एक फर्स्ट target जो हमारा होगा डेफिनेटली 141, यानी कि राउंड लेवल नंबर मान ले तो 140 का हमारा फर्स्ट target होने वाला है। एंड सेकंड target की बात करूँ तो 150 का हमारा सेकंड target यहाँ पर होने वाला है। तो दो मेजर target हमारे होने वाले हैं। डेफिनेटली 150 का लेवल ब्रेक होगा तो और भी तेजी हमको इसमें देखने को मिल सकती है, राइट। अब हमारे एंट्री पॉइंट क्या हो सकता है, देखो लास्ट टाइम जो लास्ट स्विंग आई है उसको अगर ब्रेक करती है अच्छे से तो हम इसमें एंट्री ले सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर, एक सिंपल जोन को क्रिएट करा। अब देख सकते हो ये जो जोन है प्रीवियस स्विंग हाई है, राइट। यहाँ पर देख सकते हो प्रीवियस स्विंग हाई है एंड ओवरऑल पैटर्न देखोगे तो head and shoulder, inverted head and shoulder भी देखने को मिल रहा है। लेकिन फिलहाल हम इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर पे फोकस नहीं करें क्योंकि मेजर ट्रेंड आपको देख, मेजर पैटर्न आपने देखा कि यहाँ पर एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न है, राइट। एंड समवेयर अराउंड यहाँ पर देख सकते हो जो पहली बार price इसके आसपास आई, यहाँ पर एक सौ एक सौ बारह के आसपास यहाँ से सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। एक हफ्ते, एक से दो हफ्ता सेलिंग प्रेशर था थोड़ा सा। एंड उसके बाद आज की आप कैंडल देखो, एक बिग ग्रीन कैंडल हमको देखने को मिली। तो ये कंफर्मेशन होता है कि यहाँ से जो है ट्रेंड बुलिश है, कंटिन्यूसली price अपसाइड मोमेंटम दे सकती है। तो price अगर 114 का लेवल, 114 से 115 का लेवल ब्रेक करती है तो हम इसमें इमीडिएटली एंट्री ले सकते हैं। यहाँ पर 115 का लेवल या फिर 114 का लेवल ब्रेक करने के बाद हम इसमें एंट्री ले सकते हैं। एंड स्टॉप लॉस सिंपली देखो, मैं आपको दो से तीन चीज़ें आपको सजेस्ट करूंगा स्टॉप लॉस के लिए क्या सिचुएशन देखने को मिलेगी उसके लिए मैं बात करता हूँ, राइट।
तो एंट्री आपको 114 से 15 के आसपास आप एंट्री ले सकते हो इसके अंदर। अब यहाँ पर हो क्या हो सकता है कि एक से दो दिन हमको सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर ना आए, डायरेक्टली price 115 का लेवल ब्रेक करने के बाद काफ़ी अच्छी तेज़ी दे दे, या फिर क्या हो सकता है कल के दिन में एक से दो दिन price यहाँ पर वेट करे 114 के आसपास, यानी 12 से 13 थोड़ा सा थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आएगा एंड एक से दो दिन price यहाँ पर वेट कर सकती है। एंड वेट करने के बाद अगर 115 का लेवल ब्रेक करती है तो 100% कंफर्मेशन होगा। एंड इमीडिएटली यहाँ से एक से दो दिन अगर डायरेक्टली ब्रेक करती है तो फिर थोड़ा सा रीटेस्ट के लिए आप वेट कर सकते हो एंड फिर आप इसमें एंट्री ले सकते हो। काफ़ी सिंपल एक सही पैटर्न सही जगह पे खड़ा है। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिलेगी। 115 का इंपॉर्टेंट लेवल है, 14 से 15 आप इसमें एंट्री ले सकते हो ब्रेकआउट के बाद। एंड स्टॉप लॉस की अब मैं बात कर लेता हूँ छोटे टाइम फ्रेम पर। अवरली टाइम फ्रेम पर अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर देख सकते हो अवरली टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी यहाँ पर एक रेड कैंडल देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्टॉप लॉस बढ़ा रखना है। तो हो सकता है आपकी जो आज की जो कैंडल है इस कैंडल का लो भी आप अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो, राइट। आज की जो कैंडल है वो उसका लो आप स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। price वाइज बात करूँ तो हंड्रेड रुपीज़ का आप अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। 115 के आसपास एंट्री है, 14 से 15 एंड target 140 और नेक्स्ट target 150। ये मेजर मेजर आप मैंने एंट्री target स्टॉप लॉस सब कुछ मैंने बता दिया, राइट। आई होप कि सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी है। काफ़ी अच्छा है, बुलिश मोमेंटम में चल रहा है, रीटेस्ट हो चुका है, ब्रेकआउट ऑलरेडी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म, बहुत सारी कंफर्मेशन हमको यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है, राइट। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसे एनालिसिस वीडियो आपसे मिस ना हो, टाइम पे इन सारी चीज़ों को देख पाओ, देखने के बाद सही चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओ। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।